Hello friends, welcome to to मैं प्रियंका आपके साथ हर वक्त आऊंगा। फ्रेंड्स, अगर आप रिएक्शन शॉर्ट चैनल खोलना चाहते हैं तो बहुत सारा लोगों का मन में एक डर रहते हैं कि अगर मैं रिएक्शन शॉर्ट चैनल खोलूंगा तो क्या मेरा चैनल मोनेटाइज होगा, मेरा शॉर्ट वीडियो मोनेटाइज होगा, क्या इन फ्यूचर पे कोई भी स्ट्राइक वगैरह लग सकते हैं, क्या वहाँ पे कोई भी कॉपीराइट क्लेम लग सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स बहुत सारा सवालों का सामना करना होते हैं आपको अगर आप एक नया शॉर्ट चैनल खोलना चाहते हैं और वो रिएक्शन चैनल अगर आप खोलना चाहते हैं तो। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो पे इसके बारे में बात करने वाला हूं और आपको क्लियरली आपको यहाँ पे कुछ स्टेप आपको बता दूंगा जिसको अगर आप फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपका रिएक्शन जो शॉर्ट चैनल है वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आप बेझिझक आप reaction short video बना सकते हैं और उसको मोनेटाइज भी कर सकते हैं और आपका चैनल पे कोई भी स्ट्राइक वगैरह नहीं लगेगा इन फ्यूचर पे। तो क्या है फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो पे आपको बताने वाला हूं। तो चलिए जल्दी से टाइम वेस्ट ना करके वीडियो को शुरू करता हूं। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप यूट्यूब पे जाकर सर्च करते हैं तो आप देखेंगे कि रिएक्शन जो शॉर्ट वीडियो चैनल है वो बहुत ज़्यादा अभी चल रहे हैं, मतलब बहुत सारे लोग उसके ऊपर काम कर रहे हैं और वो चैनल पे जो वीडियो अपलोड होते हैं वो वीडियो पे लाखों मिलियन व्यूज आते हैं और आप भी ऐसा कर सकते हैं और आप निश्चिंत होकर भी कर सकते हैं क्योंकि फ्रेंड्स वो लोग अर्निंग कर रहे हैं और आप भी अर्निंग कर सकते हैं। तो आप कैसे कर सकते हैं? देखिए फ्रेंड्स, एक चीज़ सभी मतलब नया यूट्यूबर गलती कर लेते हैं, क्या करते हैं, reaction short video तो बना लेते हैं लेकिन फ्रेंड्स वहाँ पे क्या करते हैं, रिपीटेटिव कंटेंट का इशू वहाँ पे आ जाते हैं, मतलब रिपीटेटिव कंटेंट यूज़ कर लेते हैं। तो वो क्या होते हैं और ये रिपीटेटिव कंटेंट का जो इशू होते हैं, जो कम्युनिटी गाइडलाइन जो वायोलेट होते हैं वो कैसे लोग कर लेते हैं और आ, मतलब वो नहीं चाहते हैं करना लेकिन वो हो जाते हैं और थोड़ा बहुत जानकारी कम होने के वजह से, लेकिन वो क्या है मैं आपको यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारा आपने चैनल देखे होंगे, वहाँ पे कुछ कुछ चैनल ऐसा भी है जो क्या करते हैं अभी वहाँ पे मल्टीपल शॉर्ट वीडियो पे सेम ही टाइटल वहाँ पे डाल देते हैं, मतलब सेम टाइटल अगर आप डालते हैं, सेम डिस्क्रिप्शन अगर आप डाल देते हैं तो यहाँ पे रिपीटेटिव कंटेंट का इशू यहाँ पे आ जाते हैं। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप जो वीडियो अपलोड कर रहे हैं वो वीडियो भी बहुत सारे लोग क्या करते हैं, एक ही वीडियो को मल्टीपल टाइम्स अपलोड कर देते हैं। डेली आठ वीडियो पंद्रह वीडियो अपलोड करने के वजह से यहाँ पे क्या होते हैं, उसके पास टाइम नहीं रहते हैं और वो क्या करते हैं, सेम वीडियो वहाँ पे अपलोड कर देते हैं व्यूज़ पाने का मतलब इच्छा से। लेकिन फ्रेंड्स ये गलती है क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप आ, सही वीडियो आप अपलोड करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं यूट्यूब शॉर्ट से अर्निंग करना और लॉन्ग टाइम के लिए मतलब यूट्यूब पे काम करना, तो इसके लिए फ्रेंड्स ये गलती आपको कभी भी नहीं करना है। और उसके बाद फ्रेंड्स और एक गलती कर लेते हैं जिसको आपको कभी भी नहीं करना है, वो है फ्रेंड्स के आप आ, आपका जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे उसको ब्लैंक छोड़ देते हैं, ये आपको कभी भी नहीं करना है। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स और कुछ कुछ लोग ऐसा कर देते हैं कि उसका वीडियो को वायरल करने के लिए वहाँ पे क्या करते हैं, टैग को क्या जो कीवर्ड्स को उसको सेपरेटेड बाय कॉमा क्या हैशटैग डाल के वहाँ पे बहुत सारा हैशटैग यूज़ कर लेते हैं, बहुत सारा वहाँ पे कीवर्ड यूज़ कर लेते हैं। तो आप भी अगर ऐसा करते हैं तो आपका वीडियो पे कम्युनिटी गाइडलाइन इशू आ सकते हैं। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, आपका वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे आप, आपका वीडियो जिस कीवर्ड के ऊपर है उस कीवर्ड को बेस करके जितना सारा कीवर्ड होते हैं उसको फ्रेंड्स सेपरेटेड बाय कॉमा ना लिख के आप यहाँ पे स्पेस देके आप लिख सकते हैं। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स और एक चीज आपको करना होगा, यहाँ पे मल्टीपल हैशटैग आपको यूज करना है, लेकिन फ्रेंड्स बहुत सारे हैशटैग यूज नहीं करना है, चार या पांच हैशटैग यूज करना है, उससे ज्यादा नहीं। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर डिस्क्लेमर भी ऐड करना जरूरी है, क्योंकि फ्रेंड्स आप अगर जब भी कोई भी शॉर्ट वीडियो यूज़ कर रहे हैं तो दूसरे का वीडियो यूज़ कर रहे हैं, दूसरे का सॉन्ग यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे फ्रेंड्स अगर आप दूसरे का वीडियो के ऊपर रिएक्शन भी देते हैं, एक्चुअली रिएक्शन फ्रेंड्स एक आ, मतलब विदाउट एनी परमिशन किसी का वीडियो को आप यूज़ कर रहे हैं और उसके ऊपर रिएक्शन दे रहे हैं, तो इसके लिए फ्रेंड्स डिस्क्लेमर डालना बहुत जरूरी है। और फ्रेंड्स अभी जो मिस्टेक के बारे में बात करूंगा ये फ्रेंड्स 60% न्यू यूट्यूबर कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स पहले जो मैं दो मिस्टेक के बारे में बताया है वो मैक्सिमम यूट्यूबर्स मतलब सही करते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन सही तरीके से लिखते हैं, वहाँ पे टाइटल भी सेम नहीं लिखते हैं, डिफरेंट टाइटल लिखते हैं। लेकिन फ्रेंड्स ये मिस्टेक बहुत बड़ा मिस्टेक है और ये मैक्सिमम मतलब 60% 70% यूट्यूबर ये कर लेते हैं। वो क्या है, देखिए रिएक्शन वीडियो तो बना लेते हैं, लेकिन वहाँ पे से फेस का मतलब कुछ एक्सप्रेशन रहते हैं, लेकिन वहाँ पे कोई भी वॉइस नहीं रहते हैं खुद का। क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप कोई भी दूसरे का कंटेंट यूज कर रहे हैं तो यूट्यूब बोल रहे हैं कि यहाँ पे इसके ऊपर आपका खुद का क्रिएटिविटी चाहिए, मतलब यहाँ पे एक यूनिकनेस चाहिए वीडियो पे। तो इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पे फ्रेंड्स आपका खुद का क्रिएटिविटी उसके अंदर डालने के लिए यहाँ पे वॉइस ऐड करना बहुत जरूरी है, क्योंकि फ्रेंड्स दूसरे का साउंड यहाँ पे यूज हो रहे हैं, तो इसके लिए फ्रेंड्स आपका वॉइस बहुत जरूरी है यहाँ पे यूज करना। देखिए फ्रेंड्स लॉन्ग जो रिएक्शन वीडियो होते हैं वहां पे क्या होते हैं, आप पंद्रह सेकंड आप देख सकते हैं, उसके बाद पॉज कर सकते हैं, उसके बाद पंद्रह सेकंड देख सकते हैं, उसके बाद पॉज कर सकते हैं, ऐसे करके आप रिएक्शन वीडियो बना सकते हैं, उसके ऊपर रिएक्शन दे सकते हैं बीच बीच में। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप एक शॉर्ट वीडियो बना रहे हैं तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको पॉज करने का तो कोई भी मतलब टाइम नहीं मिलते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मतलब पंद्रह सेकंड के अंदर ही पूरा वीडियो खत्म करना होते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आप जो वीडियो देख रहे हैं उसके ऊपर आपका फेस के मतलब एक्सप्रेशन के साथ आपका वॉइस भी होना जरूरी है। यहाँ पे आपको बताना होगा कि आ क्या हो रहे हैं, आ यहाँ पे आ ऐसा हो रहे, तो ऐसा कुछ मतलब डायलॉग आपको यहाँ पे सेट करना होगा। तो अगर आप ये करते हैं, आपका वॉइस ओवर डालते हैं, तो डेफिनेटली आपका वीडियो पे कोई भी प्रॉब्लम इशू आपका नहीं आएगा। और फ्रेंड्स इसके साथ साथ फ्रेंड्स मैं एक ट्रिक्स आपको बताना चाहता हूं, जो फ्रेंड्स एक मिस्टेक अब मैं नहीं कहूंगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये एक ट्रिक्स है, ये अगर यूज करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। देखिए फ्रेंड्स ये अगर यूज नहीं भी करते हैं तो भी ठीक है, लेकिन फ्रेंड्स इसको यूज करने से आप मतलब एकदम सेफ जोन पे आप काम कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स वो क्या है, वो है फ्रेंड्स क्लोज कैप्शन। देखिए फ्रेंड्स आप अगर कोई भी वीडियो बना रहे हैं शॉर्ट वीडियो, तो इसमें जो आपका वॉइस है, क्या जो आ, मतलब वीडियो का वॉइस है जिसके ऊपर आप रिएक्शन दे रहे हैं उसका जो वॉइस है उसका अगर क्लोज कैप्शन ऐड कर देते हैं, मतलब उसको टाइप करके आप टेक्स्ट आप अगर शो करते हैं, पॉपअप शो करते हैं, और इसमें फ्रेंड्स और एक फ़ायदा है जो है फ्रेंड्स लोगों को जो बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा ये चीज़ और लोग ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आपका वीडियो को वॉच करेगा। तो अगर आपका शॉर्ट वीडियो पे ज़्यादा लोग आप वॉच कर रहे हैं तो नेचुरली आपका वीडियो नेक्स्ट टाइम बूस्ट कर देगा यूट्यूब। यूट्यूब का जो एल्गोरिदम है, यूट्यूब आपका वीडियो को सजेस्ट करेगा और आपका वीडियो अगर सजेस्ट होते हैं, ज़्यादा इंप्रेशन पाते हैं, तो यहाँ पे फ्रेंड्स ऑटोमेटिकली आपका वीडियो वायरल हो सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स अगर आप, आप चाहते हैं आपका वीडियो को वायरल करना तो एक ट्रिक्स आप जरूर यूज कीजिएगा। और फिर उसके साथ साथ फ्रेंड्स और एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, आपका वीडियो को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए, लोगों को बहुत ज़्यादा यहाँ पे रोकने के लिए आपको इसके ऊपर काम करना होगा। तो उसके लिए फ्रेंड्स थोड़ा बहुत ग्राफिक्स अगर आप यूज़ कर सकते हैं, क्या इमोजीज अगर आप यूज़ कर सकते हैं, आपका जो एक्सप्रेशन है उसके साथ साथ अगर आप कुछ इमोजीज आप दिखाते हैं या कोई भी ग्राफिक्स आप दिखाते हैं, कोई भी एनिमेशन, कार्टून एनिमेशन अगर आप शो कराते हैं वहाँ पे कि आप बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं तो वहाँ पे कोई भी कार्टून एनिमेशन लगा देते हैं कि एक डांस कर रहे हैं, ऐसा कुछ कार्टून एनिमेशन, तो ऐसा अगर आप लगा देते हैं तो लोग बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट फील करेगा वहाँ पे। मतलब लोगों को अट्रैक्ट करना ही आपका काम है। तो जितना आप लोगों को रोक सकते हैं उतना ही आपका वॉच टाइम ज़्यादा आपको मिलेगा, क्या आपका वीडियो पे audience retention आपको ज़्यादा मिलेगा, लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा और आपका वीडियो वायरल हो सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो मैं दो ट्रिक्स आपको बताया है इसको यूज़ कर सकते हैं आपका वीडियो को वायरल करने के लिए, आपका वीडियो पे ज़्यादा व्यूज़ पाने के लिए। और पहला जो मिस्टेक्स के बारे में बताया है तीन चार, उसको आपको अवॉइड करना है, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप उसको यूज़ करते हैं, मतलब ऐसा मिस्टेक कर लेते हैं तो आपका वीडियो पे इन फ्यूचर पे कोई भी स्ट्राइक वगैरह लग सकते हैं, कोई भी कॉपीराइट क्लेम वगैरह लग सकते हैं, क्या आपका चैनल पे मोनेटाइज बंद हो सकते हैं। तो क्या इन फ्यूचर पे आप जब भी मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करेंगे तो वहाँ पे मोनेटाइजेशन आपको नहीं भी मिल सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको ये जितना सारा मैं टिप्स आपको बताया है, ये टिप्स को आपको फॉलो करना है। उसके साथ साथ दो लास्ट में जो ट्रिक्स आपको बताया है इसको भी यूज़ करना है आपको आपका वीडियो पे, ताकि आपका वीडियो ज़्यादा व्यूज़ पाए, आपका वीडियो वायरल हो सके। तो फ्रेंड्स इस वीडियो पे इतना ही आपके साथ शेयर करना था। तो इस इन्फॉर्मेशन को अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर अभी तक मेरा चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SUBSCRIBE बटन पे जरूर क्लिक कीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो पे आपके साथ फिर से जुड़ूंगा एक नया वीडियो लेके। तब तक के लिए गुड बाय।